Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मॉडल पेपर जो आपका उत्तराखंड पुलिस, पटवारी, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हमारा मॉडल पेपर नंबर थ्री है। इससे पहले दो मॉडल पेपर हमारे YouTube channel study with aim पर अपलोड कर दिए गए हैं। उन मॉडल पेपर्स में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो आप उन मॉडल पेपर्स को भी ज़रूर देख लें। वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड फोर पॉइंट वन के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह दस बजे और शाम आठ बजे यहाँ पे क्विज कराई जाती है। इसके अलावा अदर इम्पोर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स हम यहीं पे शेयर करते हैं। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस पेपर का पहला क्वेश्चन है, राज्य की एक विभूति चंडी प्रसाद भट्ट को एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया। वह पुरस्कार है, ये पुरस्कार है रैमन मैग्सेसे पुरस्कार। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका। देखिए, जो चंडी प्रसाद भट्ट हैं इनका जन्म उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ था और इनका संबंध चमोली जनपद से है। चंडी प्रसाद भट्ट ने उन्नीस सौ चौंसठ में गोपेश्वर में दशौली ग्राम स्वराज मंडल की स्थापना की। सत्तर के बाद चिपको आंदोलन को गति देने के लिए डालियों का दगड़िया नामक संस्था इन्होंने बनाई। उन्नीस सौ बयासी में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार, उन्नीस सौ बयासी में चंडी प्रसाद भट्ट को रैमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो आप इसे नोट डाउन जरूर कर लें। उन्नीस सौ छियासी में इन्हें पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया और दो हज़ार पाँच में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो इन इनको काफ़ी सम्मान प्रदान किए गए हैं। तो आप इन सारी चीज़ों को ज़रूर नोट डाउन कर लें, काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से। अगला है, उत्तराखंड में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी है? उत्तराखंड में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या छः है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। पहला राष्ट्रीय उद्यान है आपका Jim Corbett, Jim Corbett national park. इसकी बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में सर हेली द्वारा की गई। इसके क्षेत्रफल की बात की जाए तो पाँच सौ बीस दशमलव आठ दो वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और ये नैनीताल, पौड़ी, गढ़वाल जिले में है। जिम कॉर्बेट जो है ये एशिया का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान भी है। याद रखेंगे, एशिया का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। अगला था, दूसरा है गोविंद राष्ट्रीय उद्यान। गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अस्सी में हुई। याद रखेंगे 1980 में इसकी स्थापना हुई और इसका क्षेत्रफल है चार सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर। अगला है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, इसकी स्थापना 1982 में चमोली जनपद में हुई। चमोली जनपद में है ये। इसका क्षेत्रफल 624 वर्ग किलोमीटर है। अगला है फूलों की घाटी। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, इसकी स्थापना की बात करें तो 1982 में फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई और ये फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान में है। इसका क्षेत्रफल है सतासी दशमलव पाँच वर्ग। इसकी खोज 1931 में फ्रैंक स्माइथ द्वारा की गई। अगला है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में हुई और ये राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जो है देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी जनपद में फैला है। इसका क्षेत्रफल है आठ सौ बीस दशमलव चार दो वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। लास्ट है आपका गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई और ये उत्तरकाशी जनपद में है। इसका क्षेत्रफल 2390 वर्ग किलोमीटर है। तो आप सारे नेशनल पार्क जो हैं वो ज़रूर याद कर ले और नोट डाउन भी ज़रूर कर ले, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसी न किसी पेपर में एक राष्ट्रीय उद्यान तो देखा ही देखा जाता है, तो आप ज़रूर नोट डाउन कर ले, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है? उत्तराखंड की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। उत्तर से दक्षिण राज्य की चौड़ाई की बात करें तो 320 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर और चौड़ाई है 320 किलोमीटर। उत्तराखंड राज्य का आकार लगभग आयताकार है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में स्थित ऋषिकेश तीर्थ स्थान किस नदी के किनारे स्थित है? ऋषिकेश स्थित है गंगा नदी के किनारे। गंगा व चंद्रभागा नदी के संगम पर ऋषिकेश स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बाल मिठाई का घर किसे कहा जाता है? बाल मिठाई का घर कहा जाता है अल्मोड़ा को। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अल्मोड़ा को ताम्र नगरी भी कहा जाता है, ताम्र नगरी भी कहा जाता है। अल्मोड़ा के मरचूला को पीतल की नगरी कहा जाता है। अल्मोड़ा जिला राज्य का एकमात्र जिला है जहाँ पे चांदी मिलती है। याद रखेंगे, चांदी सिर्फ अल्मोड़ा जिले में मिलती है। अल्मोड़ा जू की स्थापना 1978 में हुई, तो आप ये भी जरूर याद कर लें, कभी पूछा जा सकता है आपके एग्जाम पेपर में। अगला क्वेश्चन है, बाघ परियोजना या टाइगर प्रोजेक्ट संबंधित है। टाइगर प्रोजेक्ट संबंधित है कॉर्बेट नेशनल पार्क से। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 7 अप्रैल 1973 को हुई। इसके अंतर्गत आरंभ में 9 बाघ अभ्यारण्य बनाए गए थे। आज इनकी संख्या बढ़कर 52 हो गई है। अगला है, उत्तराखंड का 2011 की जनगणना अनुसार शहरी जनसंख्या का प्रतिशत है। 2011 की जनगणना के अनुसार शहरी जनसंख्या का प्रतिशत तीस दशमलव दो तीन प्रतिशत है। तो आप इसको ज़रूर नोट डाउन कर लें। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सर्वाधिक जनजातियां किस जिले में पाई जाती हैं? उत्तराखंड में सर्वाधिक जनजातियां नैनीताल जिले में पाई जाती हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है आपका। नैनीताल में रोप वे का निर्माण उन्नीस सौ पिचासी में रोप वे बना यहाँ पे। नैनीताल में सभा की स्थापना 1918 में हुई। कुमाऊं भाबर खेतिहार न्यास निधि के गठ निधि का गठन 1906 ईस्वी को नैनीताल में हुआ। तो आप ये भी जरूर याद कर लें। अगला है, उत्तराखंड में वन क्षेत्र कितन, कितने प्रतिशत हैं? कितने प्रतिशत वन क्षेत्र हैं? तो वन क्षेत्र भारतीय वन सर्वेक्षण उन्नीस दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट के अनुसार जो वन क्षेत्र है ये इकहत्तर दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत है। तो आप इसको ज़रूर नोट डाउन कर लें। अगला क्वेश्चन है, सेब का उत्पादन निम्न में से कहाँ अधिक होता है? सेब का उत्पादन नैनीताल जनपद में सबसे अधिक होता है, याद रखेंगे। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला है, हर्षिल परियोजना किस जिले में है? हर्षिल परियोजना है उत्तरकाशी जिले में। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। हर्षिल परियोजना जो है ये भागीरथी नदी पर है आपका। मनेरी भाली परियोजना एक व दो, दो परियोजनाएं हैं ये मनेरी भाली परियोजना नंबर एक और नंबर दो, ये भी उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। लोहारी नागपाला परियोजना भागीरथी नदी पर 600 मेगावाट की है जो एनटीपीसी के अधीन है। तो इन परियोजनाओं को भी आप जरूर नोट डाउन कर लें। अगला है, राज्य में झीलों की नगरी कहा जाता है। झीलों की नगरी कहा जाता है नैनीताल को। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका। देखिए नैनीताल जनपद के प्रमुख झीलों की बात करें तो खुरपा ताल यहाँ पे एक प्रमुख झील है, इसका आकार जानवर के खुर के समान है। उसके बाद भीमताल भी नैनीताल में ही है। कुमाऊं क्षेत्र की ये सबसे बड़ी झील है भीमताल, और इसका आकार त्रिभुजाकार है और इसके बीच में एक टापू भी है। अगला है नौकुचिया ताल। कुमाऊं क्षेत्र का ये सबसे गहरा ताल है नौकुचिया ताल, और नौ कोने हैं इसमें, इस ताल में नौ कोने हैं। इसकी गहराई की बात करें तो 40 मीटर गहरी ये नौकुचिया ताल है। सात ताल कुमाऊं क्षेत्र की सबसे रमणीक ताल है, ये भी नैनीताल जनपद में स्थित है। सात ताल जो है कुमाऊं क्षेत्र की सबसे रमणीक झील है। बाकी सूखा ताल, सरिया ताल, लुखमा ताल, हरीश ताल भी नैनीताल जनपद में स्थित है। तो इसीलिए इसको झीलों की नगरी कहा जाता है क्योंकि काफ़ी झीलें यहाँ पे हैं। अगला है, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था को कहा जाता है। उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था को कहा जाता है मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है आपका। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में औसत वर्षा कितनी होती है? उत्तराखंड में औसत वर्षा होती है एक सौ पिचासी सेंटीमीटर। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है आपका। शेरवुड स्कूल कहाँ स्थित है? शेरवुड स्कूल नैनीताल जनपद में है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी थे। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका। और इनका शासनकाल 9 नवंबर 2000 से लेकर 29 अक्टूबर 2001 तक इनका कार्यकाल रहा। और इनका जन्म 27 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था, लेकिन इन्होंने अपना लगभग सारा जीवन देहरादून में ही बिताया। तो आप ये भी याद रखें। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग कहाँ है? भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग देहरादून जनपद में है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका। अगला है, राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना कब शुरू हुई? राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना 2001-2002 में शुरू हुई। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका। राष्ट्रीय पोषाहार योजना केंद्र सरकार द्वारा 2001-2002 में शुरू की गई, जिसके तहत गर्भवती महिलाओं को राशन उपलब्ध कराया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्यूटीफुल गढ़वाल किसकी कृति है? ब्यूटीफुल गढ़वाल जो है ये रस्किन बॉन्ड की कृति है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका। देखिए जो रस्किन बॉन्ड हैं ये देश के सबसे बड़े बाल साहित्यकार थे। इनकी पुस्तक रूम ऑन द रूफ 1955 में प्रकाशित हुई। 1992 में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया और 2014 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो आप इन सब चीज़ों को ज़रूर याद कर लें। अगला है, उत्तराखंड के किस ज़िले सॉरी उत्तराखंड के किस मेले में दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने का रिवाज है? ये मेला है नौठा मेला या देवीधुरा का मेला। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है आपका। देवीधुरा जो है ये चंपावत जिले में है। देवीधुरा में बाराही देवी का मंदिर है। देवीधुरा में रक्षाबंधन के अवसर पर आषाढ़ी कौथिग मेला लगता है जो पंद्रह दिनों तक चलता है। याद रखेंगे ये मेला पंद्रह दिनों तक लगता है। देवीधुरा मेले को बगवाल मेला भी कहा जाता है। बगवाल मेला भी इसी मेले को कहा जाता है, बगवाल मेला। देवीधुरा का मेला पाषाण युद्ध या पत्थर मार बगवाल के लिए प्रसिद्ध है। तो आप ये ज़रूर याद कर लें। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।